हाय गाइस, इस वीडियो में हमें सब एरेज काउंट करने हैं जिनका सम के के इक्वल है। एक एरे मिलेगा, उस एरे के जितने भी सब एरेज का सम के के इक्वल होगा उनका काउंट बताना है। ठीक है, तो जैसे अगर ये आपका एरे है तो आपको बताना है काउंट ऑफ सब एरेज जिनका सम पाँच के इक्वल हो। ठीक है, तो देखिए हम क्या यूज़ करेंगे, आ, हमारा तरीका, हम ना प्रीफिक्स सम निकालते जाएंगे। जैसे लेट से यहाँ तक का प्रीफिक्स सम एक्स है और लेट से यहाँ तक का sum prefix sum x plus k है, तो इस एरिया का सम के होगा। ये तरीका हम यूज़ करने वाले हैं। जब भी आपका सम आएगा, जैसे कोई सम आया, दूसरा तरीका आपको सोचने का ये हो सकता है, जैसे इस मोमेंट पर लेट से आपका सम आया y, ठीक है, तो आप ये देखिए कि आज से पहले कभी y माइनस के सम आया है क्या। लेट से यहाँ पर y माइनस के सम था और लेट से ये भी y माइनस के सम था, तो आपको दो सब एरेज मिल गए के सम वाले, इनका सम भी k होगा और इनका सम भी k होगा, क्योंकि देखो ना यहाँ तक का सम y माइनस के है और अगर ये सम k होगा तो y minus k plus k y बन जाएगा, यहाँ तक का सम y माइनस के है, y minus k plus k y बन जाएगा। तो इस तरीके को हम इस्तेमाल करके इस problem को करने की कोशिश करेंगे। आपके सामने मैं इसे सॉल्व करूंगा। हम पांच सम वाले ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो शुरुआत में सम, बिल्कुल शुरुआत में जब यहाँ पर आपका आई होता है तो सम जीरो होता है, तो हम ना फ्रीक्वेंसी मैप बनाएंगे कि जीरो एक बार मिल चुका। फिर जब इसको प्रोसेस किया तो अब देखिएगा शुरुआत में हैश मैप में डाल दिया जीरो में वन, इसको प्रोसेस किया तो प्रीफिक्स सम हो गया थ्री। अब काम क्या करेंगे, तीन माइनस पाँच माइनस दो, क्या आज से पहले माइनस दो आया है? नहीं आया, तो हमें कुछ नहीं करना, सब एरेज में ऐड, हम तीन की फ्रीक्वेंसी वन कर देंगे। अब सम कितना हुआ, थ्री प्लस नाइन ट्वेल्व। अब हमें ये देखना होगा कि आज से पहले सात सम आया है कभी, बारह माइनस पाँच सात, आज से पहले सात तो कभी आया नहीं, तो कुछ नहीं करेंगे, फ्रीक्वेंसी ऐड कर देंगे। बारह माइनस दो दस, तो अब हम देखेंगे आज से पहले कभी दस माइनस पाँच, पाँच सम आया आज से पहले कभी नहीं आया, तो कुछ नहीं करना, फ्रीक्वेंसी सामने स्टोर कर दो वन। इसको प्रोसेस किया तो फोर्टीन, फोर्टीन की फ्रीक्वेंसी वन हुई। अब देखो चौदह माइनस पाँच, आज से पहले नौ आया है कभी? नहीं आया, तो कुछ नहीं करना, इसको प्रोसेस करना है। चौदह और एक पंद्रह, अभी हैश में डाला नहीं। अभी ये देखो पंद्रह माइनस पाँच दस, आज से पहले दस आया कभी? हाँ जी एक बार आया है, एक बार आया तो आपको एक सवारे मिल गया है। देखो ना यहां तक का सम है पंद्रह और यहां तक का सम है दस, तो इसका सम तो पांच ही होगा ना, तो ऑफकोर्स इसका सम पांच है। ठीक है, दोबारा मैं अपनी बात बोलता हूँ, आपने जिस चौदह प्लस एक किया पंद्रह, आपने देखा पंद्रह माइनस पाँच दस, क्या आज से पहले कभी दस सम आया है? हाँ जी यहाँ आया था, तो इसका मतलब है यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको एक सबैरे मिल गया जिसका सम पाँच है। ये रहा, यहाँ तक का सम टेन था, यहाँ तक का सम फिफ्टीन है, इतना सम टेन है, इतना सम फिफ्टीन है, तो ऑफकोर्स इस एरिया का सम फाइव होगा। तो जब आपका सम पंद्रह बना तो आपने पंद्रह माइनस पाँच दस का सम ढूंढा, दस का सम एक बार आया था, तो वहां से लेकर यहाँ तक का सबैरे पांच सम रखता है, तो आपको एक सबैरे मिल चुका है, ये एक सबैरे मिल चुका है, तो आप एक सबैरे अपने पास रख लीजिए, वो सबैरे है फोर वन।
ठीक है, तो एक सबैरे आपका हो गया है, पहला सबैरे आपको मिल गया है। तो मैं यहाँ पर सबैरेज का काउंट लिखता जाऊंगा, यहाँ पर वो सबैरेज भी लिखता जाऊंगा। Four one is my first subarray. अब ये पंद्रह की फ्रीक्वेंसी भी एक हो गई। इसको प्रोसेस किया तो पंद्रह में से सात गए आठ, तो अब आठ को डालने से पहले मैं देखूंगा आठ माइनस पाँच तीन, क्या से पहले तीन आया? हाँ जी तीन एक बार आया है, तो तीन एक बार आया है तो उसके नाम का मैं यहाँ पर एक ऐड करूंगा, जिसका मतलब ये है यहाँ से लेकर यहाँ तक का सम पाँच होगा, क्योंकि यहाँ तक का सम तीन था और यहाँ तक का सम आठ है। अगर ये सम तीन है और ये पूरा सम आठ है तो ये वाला सम पाँच होगा। ठीक है, देखते हैं एक बार कंफर्म करते हैं ऐसा है कि नहीं। ये सम है तीन और ये पूरा सम है आठ, तो मेरा ऐसा कहना है कि ये सम है पाँच। तो देखते हैं नौ में से दो गए सात, सात और चार ग्यारह, ग्यारह और एक बारह, बारह में से सात गए पाँच, इंडीड है वो वैसा। तो मैंने अपने पास यहाँ पर एक सबैरे और बढ़ा दिया और वो है nine minus two four one minus seven. मैं लिख देता हूँ उसको nine nine minus two four one minus seven. तो अपने पास दो सबैरेज हो चुके हैं ऐसे। ठीक है, आठ की फ्रीक्वेंसी एक स्टोर कर दी। अब इसको प्रोसेस किया आठ और दो दस, hashmap में नहीं डालेंगे, डालने से पहले देखेंगे दस माइनस पाँच, क्या से पहले पाँच आया है? पाँच तो कभी नहीं आया, तो कुछ नहीं करेंगे, दस की फ्रीक्वेंसी दो कर देंगे, क्योंकि दस पहले भी आया था, दस की फ्रीक्वेंसी दो कर देंगे। ठीक है, दस पहले भी आया था ना, तो दस की फ्रीक्वेंसी टू हो गई, यहाँ भी दस है और यहाँ भी दस है। ये नीचे जो दिखा रहा हूँ मैं hashmap है, तो hashmap में दो बार तो डलता नहीं, तो मैं यहाँ पर दस दिखाकर यहाँ पर कुछ नहीं लिखूंगा, यहीं पर इसको टू कर दूंगा, फ्रीक्वेंसी टू। ठीक है, अब इसको प्रोसेस किया, दस और छः सोलह, सोलह माइनस पाँच ग्यारह, क्या आज से पहले ग्यारह दिख रहा है कभी? नहीं दिख रहा। ठीक है, नहीं दिख रहा ना, इनफैक्ट इसको यूं ही दिखने दो, यहाँ पर पहली बार आया था, यहाँ पर दूसरी बार आया, तो hashmap में टू हो चुकी होगी। सोलह माइनस पाँच ग्यारह, ग्यारह कहीं दिख नहीं रहा, तो सोलह की फ्रीक्वेंसी एक कर दो बस। अब क्या करो, अगले वाला प्रोसेस करो, सोलह में से पाँच गए ग्यारह, ग्यारह में से पाँच गए छः, क्या अभी तक छः दिख रहा है? नहीं दिख रहा, तो ग्यारह के सामने एक डाल दो। अगला प्रोसेस करो, ग्यारह और आठ उन्नीस, उन्नीस माइनस पाँच चौदह, क्या आज से पहले चौदह दिख रहा है? हाँ जी एक बार दिख रहा है, तो जिसका मतलब है यहाँ तक का अगर चौदह है और यहाँ तक का अगर उन्नीस है सम, ठीक है, ऊपर दिखाता हूँ इसको, ये चौदह है, यहाँ तक का सम चौदह है, यहाँ उन्नीस है, तो ये सम उन्नीस है, तो इसका मतलब ये वाला सम, यहाँ तक का सम चौदह था, यहाँ तक का उन्नीस है, तो ये वाला एरिया सम पाँच रखता है। देखते हैं, एक माइनस सात माइनस छः, माइनस छः प्लस दो माइनस चार, माइनस चार प्लस छः two, two minus five minus three, minus three plus eight five, indeed. तो ये वाला सम आपका एक सब और मिल गया आपको पांच वाला, तो one minus seven two six minus five eight, one minus seven two six minus five eight, ठीक है।
तो ये हमने रख लिया और उन्नीस पहली बार मिला तो फ्रीक्वेंसी वन कर दी। अब अगला प्रोसेस किया, उन्नीस में तेरह गए सोलह, सोलह की फ्रीक्वेंसी अब टू हो जाएगी, सोलह दूसरी बार मिला है। लेकिन ये करने से पहले सोलह माइनस पाँच ग्यारह को ढूंढो, क्या आज तक ग्यारह मिल रहा है? हाँ जी, एक बार ग्यारह मिल रहा है। तो इसका यही मतलब देखो यहाँ तक का सम ग्यारह है और ये सम सोलह है, तो इसका मतलब इन दोनों का सम कितना है? पाँच। तो आठ माइनस तीन पाँच ही होता है। तो हमें एक और सब एरे मिल गया, तो हम उसको स्टोर करेंगे। प्लस वन एक बार और किया, एट माइनस थ्री हमारा एक और सब एरे हो गया। प्रोसेस किया, सोलह में से सात गए नौ, क्या मुझे आज तक नौ दिख रहा है? नौ तो देखना ही नहीं होता, नौ माइनस पाँच चार देखना होता है। क्या मुझे कहीं चार दिख रहा है? चार भी नहीं दिख रहा। तो नौ की फ्रीक्वेंसी वन हो गई। इसको प्रोसेस किया, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह माइनस पाँच दस, क्या आज तक दस दिख रहा है? हाँ जी दस दो बार दिख रहा है, यहाँ भी और यहाँ भी। तो ये देखिएगा, इस सब एरे का सम टेन है, इस वाले सब एरे का सम भी टेन है, उसका सम टेन था, इसका सम टेन है। तो आपको ये एक बात बता रहा है, ये ये पता क्या बता रहा है, यहाँ तक का टेन है और यहाँ तक का भी टेन है और यहाँ तक का फिफ्टीन है। तो भैया इस सब एरे का सम भी फाइव है और इस सब एरे का सम भी फाइव है। ऐसा क्यों? सोच के देखिए, अगर ये पूरा फिफ्टीन है और ये टेन है और ये टेन है तो आपको ये वाला भी फाइव देगा और ये वाला भी फाइव देगा। देख लेते हैं एक बार, इसको देखते हैं, इस वाले फाइव को देखते हैं। Six minus five one, one eight nine, nine minus three six, six minus seven minus one, minus one plus six is five. अब इसको देखते हैं, इस पूरे को देखते हैं। Four plus one five, five minus seven is minus two, plus two is zero, zero plus six is six, six minus five is one, one, one eight is nine, nine minus three is six, six minus seven is minus one, minus one plus six is five. Indeed, तो मुझे दो सबारे मिले, तो इस पंद्रह से लेकर इस दस तक भी और इस पंद्रह से लेकर इस दस तक भी। बेसिकली जो दस की फ्रीक्वेंसी थी वो ऐड कर लो, तो टू ऐड किया। दो सवारे कौन से हैं? इस दस से लेकर इस पंद्रह तक और इस दस से लेकर इस पंद्रह तक। तो मैं उनको लिखने की कोशिश करूंगा, इस दस से लिखने की कोशिश करूंगा। Four one minus seven, two six minus five, eight minus three minus seven, six. अब इस वाले दस से लिखने की कोशिश करूंगा, six minus five, eight minus three, minus seven six. ठीक है, तो जब आपका ये इस बार सम पंद्रह आया था, पंद्रह में से पांच गया दस, दस की फ्रीक्वेंसी थी दो, तो दो दस दो बार आ चुका है। तो वहां से लेकर यहां तक, दोनों दसों से लेकर यहां तक का सम पांच ही तो होगा। ठीक है, तो हमने ये भी प्रोसेस कर लिया था। पंद्रह की फ्रीक्वेंसी स्टोर कर दो, पंद्रह पहली बार आया, पंद्रह की फ्रीक्वेंसी हुई वन, तो इसको प्रोसेस किया पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह को प्रोसेस करने से पहले सत्रह माइनस पांच बारह ढूंढो, क्या आज से पहले बारह आया है? हाँ जी, एक बार बारह आया है, तो उस बारह से लेकर यहां तक का सम पांच होगा। ये बारह है, यहाँ का सम बारह है और यहाँ तक का सम सत्रह है, तो ये वाला सम पांच होगा। तो एक और मिल गया, क्योंकि बारह की फ्रीक्वेंसी एक थी। तो मैं लिखना चाहूँ तो ये माइनस टू से लेकर ये वाला सब एरे है हमारा, लिखने की कोशिश करता हूँ। तो इसको Minus two four one minus seven two six minus five eight minus three minus seven six and two, एक सबेरे और मिला। ठीक है जी, आइए आगे बढ़ते हैं। वैसे सत्रह पहली बार आया तो उसको यहाँ पर स्टोर कर देंगे। सत्रह और एक इज अठारह, अठारह माइनस पाँच तेरह, मुझे तेरह कहीं दिख नहीं रहा तो कुछ नहीं ऐड करना, और अठारह की फ्रिक्वेंसी एक हो गई। तो हमें टोटल सबैरे मिले एक दो तीन चार दो छः और एक सात, वो रही है सात सबैरेज। लाइए इसे सॉल्व करते हैं। Doesn't look like a hard question, बस आपको ये ट्रिक पता होनी चाहिए। Once you know the trick this does not hold much आपके अगेंस्ट, ज़्यादा है नहीं इस सवाल में दम। तो hashmap बनाया मैंने इंटीजर वर्सेस इंटीजर का। शुरुआत में एक ज़ीरो डालना ज़रूरी है, जब कोई भी एलिमेंट नहीं आपने कंसिडर किया होता तब आपके पास ज़ीरो सम होता है। ठीक है, तो ये शुरुआत का ज़ीरो सम मैं क्यों ऐड कर रहा हूँ ये देखना। मैं यहाँ पर ज़ीरो की फ्रीक्वेंसी वन क्यों डाल रहा हूँ, मान लो शुरुआत में एलिमेंट थ्री और टू होते तो यहाँ पर सम पाँच बन जाता, तो पाँच माइनस पाँच ज़ीरो होता है, तो वो ये बताता ज़ीरो के नाम का वन ऐड कर लेते कि इन दोनों का सम फाइव है। मैं दोबारा बोलता हूँ अपनी बात, ध्यान से देखिएगा। मैं एक अलग एरे बनाता हूँ। लेटेस्ट से एरे होता है थ्री टू सिक्स, बा, बाकी छोड़ भी दीजिए, इतना ही देखिए। तो शुरुआत में आपने ज़ीरो के सामने वन इसलिए डाला, जब इसको प्रोसेस करेंगे, इसको प्रोसेस करेंगे तो सम हो जाएगा थ्री, थ्री की frequency one, three minus five minus two पहले से पढ़ा नहीं। जब इसको प्रोसेस करेंगे तो थ्री और two five, five minus five zero, zero पहले से पड़ा होगा तो उसकी hashmap में फ्रीक्वेंसी वन होगी, तो वो वन ऐड करना जरूरी है इस सब एरे के लिए जिसका सम पाँच है। तो शुरुआत में एक वन ज़ीरो के सामने डालना ज़रूरी होता है। तो वो मैं पुट कर देता हूँ कि जब कुछ नहीं था तब ज़ीरो सम तो था, ज़ीरो सम कितनी बार आ चुका था, एक बार आ चुका था। अब हम लूप चलाएंगे int i equal to zero से, i less than array dot length, i plus plus मैंने ये लूप चलाया, तो मुझे सम बनाना है हर बार, int sum equal to initially zero है, ठीक है। तो सम बढ़ाइए, sum plus equal to array of i, ये सम आपका बढ़ गया। अब आप चेक करिए, क्या चेक करेंगे कि रिमेनिंग सम, रिमेनिंग सम, तो सम में से आप टारगेट को माइनस कर दीजिए। अब ये देखिए कहीं ये पर ये है क्या, मैप में क्या रिमेनिंग सम है कहीं पर, मैप डॉट कंटेन्स की रिमेनिंग सम है क्या मैप में, अगर है तो आंसर में जो रिमेनिंग सम की फ्रीक्वेंसी है वो ऐड कर दें। रिमेनिंग सम अगर दो बार आया है तो आप दो बार ऐड कर दें, तीन बार आया है तो तीन बार ऐड कर दें। क्यों, जहां जहां रिमेनिंग सम होगा वहां वहां से लेकर आज तक का, आज तक, आज आपका देखिए आज तक का आपका सम है, मैं दोबारा से ये दिखाता हूँ। Let us से एक एग्जांपल बस एक लास्ट, ये देखिएगा, ये कुछ कुछ वैल्यूज हैं A B C D E F. Let us say ये सम बल्कि यहाँ तक का सम वाई हो गया है। Let us से ये सम भी वाई माइनस के है, ये सम भी वाई माइनस के है और ये सम भी वाई माइनस के है। तो भैया आपको तीन सब मिलेंगे जैसे ये वाई मिलेगा। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ तक का सम वाई माइनस के है तो ये भी के होगा, यहाँ तक का सम वाई माइनस के है, यहाँ तक का सम वाई माइनस के है और ये टोटल वाई है तो ये भी के होगा, और यहाँ तक का सम वाई माइनस के है और ये टोटल वाई है तो ये वाला भी के होगा। तो जितनी वाई माइनस के की फ्रीक्वेंसी आपको मिले, जितनी, मतलब मैं इसको आर रिमेनिंग सम भी ना बोलूं, जितनी सम माइनस टारगेट की फ्रीक्वेंसी आपको मिले, सम माइनस टारगेट अगर पड़ा है तो जितनी उसकी फ्रीक्वेंसी है उतनी बार ही आप खुद में ऐड कर लें, उतने सवारे आपको अभी भी मिले हैं, और निकलते निकलते सम की फ्रीक्वेंसी बढ़ा दें। मैप डॉट गेट और डिफॉल्ट, I hope आप, आप गेट और डिफॉल्ट के साथ यूज टू हो चुके हैं कि अगर पहले से पड़ा है तो उसकी फ्रीक्वेंसी दे देगा, नहीं पड़ा तो जीरो दे देगा, तो उसको एक बढ़ा देंगे। तो इससे क्या होगा, अगर पहले नहीं पड़ा तो सामने वन डल जाएगा और पहले पड़ा है तो उसकी फ्रीक्वेंसी एक से बढ़ जाएगी। तो दिस इज इट, हमने ओ एन टाइम लेकर ओ एन स्पेस में इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया है। रन करके देखते हैं, सबमिट करके देखते हैं, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो सबमिट हो गया। तो मज़ेदार सवाल है, मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.